गाइस, स्वागत है आपका python सीखने की सीरीज में। आज हम देख रहे हैं print function in python. चलिए स्टार्ट करते हैं आज, आज का लेक्चर। तो बेसिकली जो print function होता है वो वैल्यूज़ को या स्ट्रिंग्स को display करने के लिए use होता है। बेसिकली हम print एफ की print function की हेल्प से कोई मैसेज या किसी वेरिएबल की वैल्यू को display कराते हैं। python में print function multiple वे से use होता है। ये सिंगल वैल्यू या मल्टीपल वैल्यू को प्रिंट कराने के लिए भी use होता है। तो कैसे हम करते हैं, चलिए देखते हैं आज। सबसे पहले मैं python का आइडिया python में आईडीएलई ओपन कर लेता हूँ। आईडीएलई सेल मैंने ओपन कर ली है। अब देखो print का सबसे पहले basic use दिखाता हूँ मैं आपको। तो print का basic use क्या है, हेलो फंक्शन, और सॉरी हेलो display कराता हूँ मैं print की हेल्प से। तो मैंने क्या करा, सिंपल सिंपल print के अंदर मैंने हेलो लिखा। तो मैं आपको ये फर्स्ट लेक्चर में भी बता चुका हूँ कि print function में आप जो कुछ भी डबल कोट के अंदर लिखते हो वो as it is output screen पर प्रिंट हो जाता है। चाहे मैं स्पेस दूँ उसमें या डॉट लगाऊँ या कुछ भी लगाऊँ। जैसे ये देखो, मैं कुछ भी उसमें लिखूँ वो as it is output screen पर प्रिंट हो गया। देखिए मैंने एंटर किया तो आ गया, जो कुछ लिखा था मैंने वही आया। अब अगर मुझे मल्टीपल स्ट्रिंग्स display करानी है तो एक तरीका क्या होता है कि मैं इसको ऐसे लिखूँ print हेलो वर्ल्ड, एक तरीका तो ये होता है, ठीक है। लेकिन ये जो है ना, ये मल्टीपल स्ट्रिंग नहीं आएगी, ये एक सिंगल स्ट्रिंग कहलाएगी हेलो वर्ल्ड पूरी। इसको आप मल्टीपल स्ट्रिंग नहीं बोल नहीं बोल सकते। अगर मैं इसको ऐसे लिखूं print, मैं बोलूँ हेलो एक अपने आप में अलग स्ट्रिंग हो, वर्ल्ड अपने आप में एक अलग स्ट्रिंग हो, तो ये जो है ये दो स्ट्रिंग कहलाएंगी, एक हेलो डबल कोट क्लोज और एक वर्ल्ड डबल कोट क्लोज, ठीक है। तो ये जो है ना, ये अपने आप में जो है वो दो स्ट्रिंग कहलाएंगी, ठीक है। तो इस तरीके से अगर मैं display कराऊँ तो ये हेलो हो जाएगी और ये वर्ल्ड हो जाएगी, दो अलग अलग स्ट्रिंग है। तो इनको display करने के लिए हम क्या करेंगे, तो python में अगर आपको मल्टीपल स्ट्रिंग्स display करानी है तो हम उनके बीच में प्लस ऑपरेटर का use करते हैं जब हम उन्हें display कराते हैं। याद रखना प्लस ऑपरेटर का। तो प्लस ऑपरेटर करता क्या है, अगर दो इंटीजर नंबर होंगे तो प्लस ऑपरेटर उन्हें ऐड कर देता है in अ python, और अगर दो स्ट्रिंग होंगी तो उन्हें आपस में कॉन्केट जोड़ कर लिख देता है। देखिए जैसे मैं इसको इंटर करूंगा तो हेलो वर्ल्ड जुड़ के आ जाएगा एक साथ, ये आ गया हेलो वर्ल्ड, ठीक है। तो समझ आया, अगर मुझे python में दो स्ट्रिंग को एक साथ display कराना है तो हम प्लस ऑपरेटर का use करेंगे। अगर मुझे दो इंटीजर को display कराना है तो कैसे करोगे, print, सपोज आपको लिखना है क्या टेन, ठीक है, और एक और लिखना है आपको क्या ट्वेंटी। ये दो इंटीजर हैं, ये कोई स्ट्रिंग नहीं है, तो इन्हें display कराना है तो कैसे करोगे, तो वो होता है कॉमा की हेल्प से। याद रखना मैंने क्या किया, कॉमा लगाया। जैसे मैं display कराऊंगा तो ये देखो display हो गया, टेन भी display हो गया और ट्वेंटी भी display हो गया। तो सीधी सीधी क्या concept हो गया, अगर मुझे दो स्ट्रिंग को display कराना है तो क्या होगा, प्लस की हेल्प से display होगा। अगर दो इंटीजर को हेल्प को display कराना है तो कॉमा की हेल्प से प्रिंट होगा। और अगर एक इंटीजर और एक स्ट्रिंग प्रिंट करानी है तो तो वो भी कॉमा से सेपरेट होगी, याद रखना। जैसे मैंने लिखा क्या, हेलो This is, और सपोज मुझे क्या लिखना है यहाँ पे टेन, तो मैंने क्या किया ये लिख दिया और ये टेन, ये तो मैंने क्या किया हेलो this is ten. तो ऐसे नहीं लिख सकते हम, हेलो this is, ये क्या है, ये पूरी अपने आप में एक स्ट्रिंग है, क्यों? क्योंकि ये डबल कोट के अंदर लिखी हुई है। लेकिन टेन क्या है, टेन एक इंटीजर नंबर है, तो इन दोनों के बीच में क्या होना चाहिए, मैंने क्या बोला कॉमा, ऐसे आप लिख सकते हो। तो क्या आ गया हेलो this is ten. तो ये देखो सी language में मुझे परसेंट डी या परसेंट एफ ऐसे कुछ लिखना पड़ता था, पर python में ऐसा कुछ नहीं है। python में आप सिंपल इंटीजर लिखो और वो ऑटोमेटिकली जहाँ जिस स्ट्रिंग के बाद लिखा है वहाँ display हो जाएगा। मान के चलो आपको लिखना, आपको ये टेन कहाँ display कराना था, दिस के बाद display कराना था, तो आप कैसे लिखोगे, आप लिखोगे print हेलो this, और यहाँ पर आपको क्या करना था, यहाँ पे आपको टेन प्रिंट करना था, तो आप कॉमा टेन लिखो और फिर कॉमा क्या कर दो, बाकी स्ट्रिंग लिख दो क्या इज, और ये कॉलन, इस तरीके से। तो क्या हो गया, अब ये display क्या होगा, ये hello this sorry hello this print होगा, और उसके बाद क्या होगा, आपने टेन लिखा तो टेन प्रिंट होगा, और उसके बाद फिर इज. मतलब python क्या करती है, कंप्लीटली सीक्वेंस फॉलो करती है, जैसे जैसे आप लिखोगे वैसे वैसे आपका आउटपुट प्रिंट कराते जाएगी। ये देखिए हेलो this ten is. दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको समझ आया होगा कैसे print function में हम multiple strings, string plus integer या मल्टीपल इंटीजर्स को प्रिंट करा सकते हैं। दोस्तों अगर आपको आज का हमारा लेक्चर क्लियर हुआ है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, लाइक करने के साथ इसे शेयर भी कीजिए, और चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। सब्सक्राइब करने के बाद वहाँ पर बेल आइकन बन के आएगा, उसे भी दबाइए ताकि आपको हमारे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।